नमस्कार, मैं RABINDRA CHAUHAN खास कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। कांग्रेस पार्टी के नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया के भाजपा में शामिल होने के बाद पार्टी के भीतर हड़कंप मचा हुआ है। लोकसभा में राजनीतिक दुर्गति के बाद कांग्रेस पार्टी के कई बड़े नेताओं ने अब तक पार्टी का दामन छोड़ा है। दो दिन पहले असम के वित्त मंत्री डॉक्टर HIMANTA BISWA SARMA ने कहा था कि कांग्रेस के एक विधायक भाजपा में शामिल होने वाले हैं और आज उन्होंने LAKHIPUR के विधायक RAJDEEP GOALA के भाजपा में शामिल होने की बात कही। उधर प्रदेश कांग्रेस और एआईयूडीएफ ने साथ मिलकर राज्यसभा के लिए साझा उम्मीदवार खड़ा किया है, जिसे लेकर कहा जा रहा है कि कांग्रेस एआईयूडीएफ के गठबंधन से कुछ कार्यकर्ता खुश भी नहीं हैं। राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में बात करें तो वर्ष 2014 से ही कांग्रेस से नेताओं का पलायन जारी है। देश की सबसे पुरानी पार्टी का ऐसा हश्र भारतीय राजनीति में आखिर क्या मोड़ ले आएगा, इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता RAMAN JHA, प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष विजय कुमार गुप्ता और गुवाहाटी विश्वविद्यालय के राजनीति शास्त्र विभाग के प्रोफेसर VIKAS TRIPATHI. आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत है। सबसे पहले कांग्रेस प्रवक्ता RAMAN JHA जी से जानना चाहेंगे, इस बात में कितनी सच्चाई है कि आप, आपकी पार्टी के जो नेतृत्व है उससे जो कार्यकर्ता हैं, बड़े नेता हैं, नाराज चल रहे हैं और एक के बाद एक पार्टी छोड़कर जा रहे हैं?
देखिए, मैं ये नहीं कहूँगा नाराज़ है, नाराज़गी रहती है हर पार्टी में, क्योंकि <clears throat> जब एक बड़ा पार्टी कोई भी पार्टी है तो उसमें बहुत सारे लोग हैं जो हर व्यक्ति चाहता है कि उसे कुछ महत्वपूर्ण पद मिले, लेकिन अगर एक ही व्यक्ति को हमेशा महत्वपूर्ण पद मिलता रहा तो दूसरे लोग नाराज़ हो जाते हैं, तो सबको बैलेंस करके चलना पड़ता है। इसी में से कुछ लोग हैं जिन्हें लगता है कि नहीं, उनकी अनदेखी हो रही है या उनकी विचारधारा में परिवर्तन होने लगता है, तो वो जाते हैं।
ये, यही सोच ठीक आप इसके उलट कह रहे हैं।
हाँ, नहीं
उनका कहना है कि एक ही पार्टी का वर्चस्व पार्टी में रहा है, इसलिए वो पार्टी छोड़कर जा रहे हैं।
नहीं, एक ही पार्टी का वर्चस्व की बात अगर होती तो आपने देखा होगा सभी कहते विरोध नहीं, विरोधी पार्टी भी आज हम पर आरोप लगाते हैं कि कांग्रेस ने सत्तर साल से इस देश पर राज किया।
एक ही नेता का वर्चस्व जो पार्टी में। जी
तो इस लोकतंत्र में सबसे बड़ा जो जननायक जो नेता बनाता है वह है जनता। जनता निर्णय करती है कि वह किसको अपना प्रतिनिधित्व चुने और किसे राज्य चलाने दे। ये जनता, जनता का अधिकार है। जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो जनता के पास अपने मुद्दे लेके जाते हैं, अपने विचारधारा के साथ, अपने विचार के साथ, अपने काम के साथ। और ऐसा होता है कि लोग समय समय पर लोग उनकी बातों में आकर कहिए या उनके काम को देख के कहिए या उनकी विचारधारा को देख के कहिए, लोग उन्हें चुनते हैं। इसी में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सत्ता से बाहर नहीं रहना चाहते, उन्हें उनके इर्द गिर्द सत्ता उन्हें बहुत प्यारी लगती है, तो वो, तो वो लोग फिर मधुमक्खी की तरह फूल के पास मंडराते रहते हैं। तो ऐसे लोगों को क्या किया जा सकता है?
जी प्रोफेसर VIKAS TRIPATHI हमसे जुड़ चुके हैं। विकास जी, ऐसा कहा जा रहा है कांग्रेस पार्टी की तरफ से कि उनको एक लाभ मिलता दिख रहा है राजनीति में, जैसा कि इन्होंने कहा कि मधुमक्खी शहद दिखाई दे रहा है, इसलिए वो उधर मुड़ रहे हैं। राष्ट्रीय स्तर की बात करें तो महाराष्ट्र में भी यही हाल था, झारखंड में यही हाल था, हरियाणा में यही हाल था और बड़े नेता जो ज्योतिरादित्य सिंधिया, उन्होंने पार्टी छोड़ी। कांग्रेस पार्टी अभी तक यही कह रही है कि उनको लाभ मिलता दिख रहा है, स्वार्थ भावना से वो पार्टी छोड़कर जा रहे हैं।
देखिए, राजनीति में लाभ के एंगल को आप दरकिनार नहीं कर सकते, लेकिन एक कांग्रेस में गहराता संकट एकदम सामने दिखता है। चूँकि अगर आप पूर्वोत्तर के राज्यों में भी देखें तो चाहे अरुणाचल प्रदेश हो, चाहे मणिपुर हो, चाहे सिक्किम हो या चाहे आसाम हो, यहाँ पे जो भी सरकारें बनी, यहाँ पे विधायक विपक्षी दल से कांग्रेस कांग्रेस से BJP में आया या कुछ रीजनल पार्टी से BJP में आया और उसी के चलते BJP का जो रीजनल फुटप्रिंट है वो बढ़ा है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं कांग्रेस के नेतृत्व में जो एक अनिर्णय की भूमिका से दिखी, उसके कारण ये संकट गहराया। आज भी कांग्रेस का जो शीर्ष आप देखते हैं, एक इंटरिम प्रेसिडेंट है सोनिया गांधी जी। तो कहीं ना कहीं कुछ जैसे जो मध्य प्रदेश का ही आप देखिए, वहाँ पे केवल सिंधिया अलग नहीं हुए हैं, बल्कि करीब 20 से 22 एमएलए भी पार्टी को छोड़े हैं, एक स्थिर सरकार थी। तो कहीं ना कहीं जो लीडरशिप है वो डिसअफेक्शन को कंट्रोल करने में वीक रहा है। तो जबकि अभी ऐसा लग रहा था कि महाराष्ट्र, झारखंड में कांग्रेस समर्थित सरकारें बनी हैं तो कुछ कांग्रेस का रिवाइवल का मोमेंट दिख रहा था, लेकिन जो नेतृत्व का जो संकट है वो कहीं ना कहीं से राज्यों पे अपनी पकड़ अब ढीली करता जा रहा है और इसी के चलते राज्य से जो विधायक हैं वो असंतोष देखते हुए एक ऐसे संगठन की तलाश में है जहां पे वे शक्ति केंद्र के ज़्यादा करीब रहें। तो ये पूरा मतलब राजनीति तो एक प्रैग्मेटिक चीज़ है। Politics is about power, no can no one can deny it, but somewhere down the line Congress and its leadership have mainly at the central level have failed to recognize the brewing disaffection. और ये यंग लीडरशिप का, क्योंकि Scindia was very close to Rahul Gandhi and which is very apparent through, अगर आप लोकसभा के डिबेट्स देखिए तो उसमें आपको कायदे से दिखते हैं, उनका इतना बड़ा करियर रहा। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत गहरा संकट है। ये केवल ये ये केवल इस बात की राजनीति नहीं है कि बड़ा प्रलोभन मिल रहा है, ये एक संगठ संगठनात्मक संगठनात्मक संकट है कांग्रेस का।
जी, संगठनात्मक संकट है। विकास जी, इसमें दो तीन बातें हैं जिन बातों का आपने जिक्र किया। एक तो नेतृत्व असफल नेतृत्व का हवाला दिया आपने और जो दूसरे राज्यों का आपने उदाहरण दिया, उसमें कई बार ऐसा देखा गया है कि जब सत्ता परिवर्तन की बात आती है, कुछ विधायकों को लालच दिया जाता है, उनको एक अलग होटल, फाइव स्टार होटल में रखा जाता है, लाभ लालच दिया जाता है, तब वो आते हैं। लेकिन अब अब जो हमारे सामने उदाहरण है कांग्रेस पार्टी की तरफ से जो नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि वो बिना चुनाव चुनाव के आगे या पीछे वो एक तरह से मन बनाकर ये इसलिए जा रहे हैं क्योंकि पार्टी में उनको आगे चलकर उनका भविष्य नजर नहीं आता। कांग्रेस पार्टी की भविष्य की बात करें तो एक विपक्ष के तौर पर कमजोर विपक्ष, मजबूत विपक्ष और पार्टी का भविष्य आपको कितना खतरे में दिखता है?
देखिए, जैसे राजनीति में परिवर्तन कभी भी हो सकता है। अगर आपको याद हो तो 2018 में 2018 के अंत में चुनाव हुए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान तीनों कांग्रेस के खेमे में गया और ऐसा लगता था कि एक तटस्थ और सशक्त विपक्ष का अब एक उदय हो रहा है जो कि BJP को 2019 में चुनौती देगा, लेकिन ऐसा रहा नहीं। और अभी भी कर्नाटक में इनकी सरकार थी गठबंधन की, वहाँ ख़त्म हुई। अभी महाराष्ट्र बहुत ही फ्रेजाइल दिखता है, हालांकि कुछ कहा नहीं जा सकता। तो कांग्रेस का भविष्य तभी सुनिश्चित है अगर वह अपने नेतृत्व और नियति में एक सामंजस्य स्थापित कर पाते हैं। कुछ कठोर निर्णय लेने होंगे, खासतौर से ये जो एक साफ तौर से दिख रहा है, अगर आप देखिए ये केवल सिंधिया का नहीं है, मुरली देवरा भी, सचिन पायलट भी, जो भी यंग लीडर्स रहे हैं और उनका जो डिसअफेक्शन है वो कहीं ना कहीं एक लीडरशिप को क्वेश्चन करता है।
जी
तो और जिस तरह से BJP मजबूत हो रही है और पॉलिटिक्स को एक पावर के गेम की तरह ले रही है, वो राज्य दर राज्य अपने आप को मजबूत कर रही है और पूरे भारत की जो राजनीति की इकाई है वो राज्य है और राज्यों में कमज़ोर होते जा रही है कांग्रेस।
जी जी
अगर आप राज्यों में कमज़ोर होंगे तो केंद्र में सत्ता काबिज करना बहुत ही मुश्किल होगा।
मुश्किल होगा कांग्रेस पार्टी के लिए।
BJP मतलब साम दाम दंड भेद,
विजय जी, जी जी विजय जी से जानना चाहेंगे।
एक चीज कहना चाहूंगा, BJP साम दाम दंड भेद।
विजय जी, विजय जी
हम्म, हम्म, हम्म।
जी हम चर्चा जारी रखेंगे। विकास जी, विजय जी हमारे साथ हैं, भाजपा प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष। विजय जी, इस बात में कितनी सच्चाई है कि आप विधायकों और जो कांग्रेस पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, उनको लालच दे के अपनी ओर खींच रहे हैं?
हाँ, हाँ, हाँ।
अगर इस बात में सच्चाई नहीं है तो HIMANTA BISWA SARMA ने इस बात की घोषणा क्यों की कि विधायक जो RAJDEEP GOALA है वो भाजपा में शामिल होने वाले हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात हमने पहली बात तो कही लालच की। मैं उसके ऊपर मैं आना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी लालच देकर के किसी को लेकर नहीं आती। राजनीति में लालच शब्द जो एक ऐसा है, ये बहुत ज़्यादा ठीक नहीं होगा। क्या चीज़ का लालच हो सकता है भारतीय राजनीति के अंदर में? इतने दल हैं, इतनी राजनीतिक पार्टियां हैं, वो एक दल से दूसरे दल में जाते हैं, तो इसका ये सिर्फ यही अर्थ लगा लेना कि भाई लालच के वश एक व्यक्ति इधर से उधर गया, मैं सोचता हूं कि भारतीय राजनीति में का इतना जो है वो नीचे नहीं आई है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति आकृष्ट होकर के क्यों लोग आ रहे हैं, लालच नहीं, आकृष्ट होकर आ रहे हैं।
जी।
उसका कारण क्या है कि किसी भी राजनीतिक दल को या देश को नेतृत्व क्षमता चाहिए। आज प्रधानमंत्री NARENDRA MODI के पास में जो नेतृत्व क्षमता है, आप मेरे को बताइए कौन सा उनके समकक्ष भारतीय राजनीति में कोई भी एक ऐसा लीडर हो या विश्व के राजनीति में जो उनके समकक्ष हो। तो एक तो नेतृत्व क्षमता और दूसरी चीज़ है नीतियाँ। आज किसी भी राजनीतिक दल की उसकी नीतियाँ यदि स्पष्ट न हो, जहाँ क्लियरिटी नहीं हो, जहाँ कंफ्यूजन हो, तो स्वाभाविक रूप से जनता का मोह भंग होता है और कार्यकर्ताओं का भंग होता है और नेताओं का मोह भंग उस पार्टी से होता है। तो भारतीय जनता पार्टी के पास पहला है कि नेतृत्व क्षमता है, दूसरी है भारतीय जनता पार्टी के पास नीतियां हैं, और तीसरी बहुत बड़ी चीज़ है कि भारतीय जनता पार्टी संवेदनशील राजनीतिक पार्टी है, जो कार्यकर्ताओं के साथ संवेदनशीलता।
विजय जी, नीतियां हैं, नीतियां हैं, आपके पास मजबूत नेतृत्व है, लेकिन आपकी पार्टी पर यह आरोप लगता है कि आप कांग्रेस पार्टी को तोड़ने में आप आपके जो बड़े नेता हैं उनकी भूमिका है।
नहीं, देखिए, मैं पहले भी कह चुका, लालच को मैंने खंडन किया, अब तोड़ने की बात मैं कर रहा हूं कि कोई किसी को भी तोड़ नहीं सकता है, क्योंकि जो राजनीतिक व्यक्ति होता है निश्चित रूप से वह उसकी आत्मा इतनी कमज़ोर नहीं होती है और वह व्यक्ति इतना कमज़ोर नहीं होता है कि किसी के प्रहार से टूट जाए और किसी के लोभ के लालच में पड़ जाए। अगर ऐसा व्यक्ति है राजनीति में तो हम सोचते हैं कि वो राजनीति का ये जो इतिहास जो है काले पन्ने से ही लिखा जाएगा। और भारतीय जनता पार्टी किसी को तोड़ने में विश्वास नहीं रखती है। भारतीय जनता पार्टी अपना दरवाज़ा खुला रखती है, स्वागतम करती है, सबका स्वागत करती है कि आप आइए और देश के विकास में और देश के विकास में और देश का भविष्य उज्जवल करने के लिए और भारत को वापस विश्व गुरु बनाने के लिए आइए हम एकबद्ध होकर के आगे बढ़ें। और लोग हमारी नीतियों से आकृष्ट होकर के आते हैं और हमारे यहाँ उनका स्वागत होता है और स्वागत के साथ साथ हम उनको दायित्व भी देते हैं, इसलिए लोगों का विश्वास बढ़ता है। इसलिए मोदी जी का जो नारा है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इस नारे से जो है प्रभावित होकर के लोग भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। तोड़ने का काम, लालच देने का काम भारतीय जनता पार्टी न कभी की है, न आज कर रही है और न भविष्य में हम कैसी ऐसी आशा अपने दल से रखते हैं।
रमन जी, रमन जी, आपकी पार्टी का क्या भविष्य है? आप आ, आप क्यों नहीं अपने पैरों पर खड़े हो पा रहे हैं? राजनीतिक रूप से आप एआईयूडीएफ से आपको गठबंधन करना पड़ रहा है, वो पार्टी जो अकेले अपने दम पर सरकार चलाती थी ASSAM में या दूसरे राज्यों में।
नहीं नहीं देखिए, सबसे पहला बात आप कह रहे हैं कि कांग्रेस का क्या भविष्य है, आप भूल रहे हैं। मैं फिर कहता हूँ, कांग्रेस आज करीबन डेढ़ सौ साल पुरानी पार्टी है। एक ऐसी पार्टी जिसकी जड़ें बहुत मजबूत है। पतझड़ आते हैं, पत्ता झड़ता है, फिर बसंत आता है और उसमें हरे हरे पत्ते लग जाते हैं और पेड़ फिर फल देने लगता है। तो ये तो मौसम का एक वेदना कर लीजिए या मौसम का, नहीं मेरी बात मैं कंप्लीट कर मैं नहीं मैं आपकी बात
लेकिन रमन जी, मैं मैं ये बात मानूँगा तब जब जब आपके पार्टी से कुछ लोग निकले और दूसरे पार्टी से कुछ लोग आपके पार्टी में आए या नए सदस्यों की भर्ती हुई, लेकिन आपकी पार्टी से लगातार जो नेता है वो निकलते जा रहे हैं।
नहीं, लोग निकलते पहले भी निकले पहले भी निकले। देखिए अभी आप नहीं अभी है मैं बता सुनिए अभी निकलते आ रहे हैं अभी अब संबंध हमारे संपर्क में भी हैं।
जी।
अब आप ज्योतिरादित्य सिंधिया की बात कर रहे हैं तो उनके पिताजी भी उन्नीस सौ तिरानवे में कांग्रेस से निकल गए थे, अपनी पार्टी बनाई थी। आज वो फिर वो गए, उनका पुत्र बेटा गए हैं। आज यहाँ आप RAJDEEP GOALA भी गए नहीं है BJP में, लेकिन जहाँ तक हमें भी पता है कि BJP के कुछ नेता उनके संपर्क में हैं और चाहते हैं कि वो भाजपा में जाएं। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि भाजपा के भी कुछ विधायक हमारे संपर्क में हैं अपर ASSAM के, जो चाहते हैं कि अगर उन्हें एश्योर कर दिया जाए टिकट के लिए तो कांग्रेस की तरफ उनका आग्रह है कि कांग्रेस में आए, क्योंकि का विरोधी जो एक विरोधी लहर है अपर ASSAM में, उसको देखते हुए वहाँ भी BJP के बहुत सारे नेता अपने आप में सशंकित हैं कि उन्हें अगले बार जीत पाएंगे या नहीं जा पाएंगे, उन्हें भी कांग्रेस का सहारा दिखता है। तो ये राजनीति में होता रहता है उलट फेर। दूसरी बात आपने कहा कि एआईडीएफ के साथ हमारा अलायंस, एआईडीएफ के साथ हमारा अलायंस नहीं हुआ है।
जी।
आज राज्यसभा के सांसद अजीत भुइयां, जो राज्यसभा में आज उन्होंने अपना नॉमिनेशन फाइल किया है और अभी तक मुझे जहाँ पता चला कि निर्विरोध है, तो <clears throat> उनका समर्थन किया है कांग्रेस ने भी और एआईडीएफ ने।
TARUN GOGOI ने कहा है कि वो नब्बे प्रतिशत तक आश्वस्त हैं कि आगे आने वाले विधानसभा चुनाव भी एआईयूडीएफ के साथ मिलकर लड़ेंगे।
आ, आ, देखिए वही तो, हाँ देखिए समय में, समय में क्या होता है, समय, समय के साथ क्या होता है वो तो भविष्य के गर्त में रहने दीजिए, वो समय देखेगा, वो भविष्य में आएगा सामने। संभावनाएं होती है, बातचीत होता है, संभावनाएं होती है। बहुत जगह ऐसा भी है, जिला परिषद की समितियां हैं जहां भाजपा और एआईडीएफ अलायंस पार्टनर बन के जिला परिषद बनाए हुए हैं। तो, तो एआईडीएफ और भाजपा भी अछूता नहीं है।
अब इस बात में कितनी सच्चाई है वो विजय जी साफ करेंगे।
अगर भाजपा और एआईडीएफ मिल सकता है जिला परिषद समिति बनाने के लिए, जिला कमेटी बनाने के लिए अपना, हाँ, तो फिर आप कांग्रेस के साथ एआईडीएफ को अछूता कैसे मान लेंगे?
देखिए, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। देखिए आज नहीं नहीं कांग्रेस कांग्रेस हमेशा से देखिए, आज आप याद कीजिए, थोड़ा सा मैं आपको बैक में जाना चाहता हूं कि बदरुद्दीन
ऐसा है, बहुत जगह है, सोनितपुर में भी है। और अभी और मैं एक बात और कहना चाहूंगा गुप्ता जी को,
जी जी।
अजमल की बात, यूडीएफ के जो लीडर हैं बदरुद्दीन अजमल, वही आज हमारे TARUN GOGOI साहब कहते थे कि हु इज़ बदरुद्दीन, और उसके बाद से बदरुद्दीन की पार्टी को, एआईडीएफ को सांप्रदायिक दल कहा जाता था, घोर सांप्रदायिक दल कहा जाता था, जिसने सचमुच में आज जो है मुसलमानों की ही, मतलब हम कहें तो वो एपीजमेंट या उनके लिए ही राजनीति वो कर रहे थे कि सिर्फ एक ही समुदाय का विकास हो, ऐसी राजनीतिक पार्टी के साथ में और कांग्रेस का जाना, ये निश्चित रूप से हम कहते हैं कि भारतीय राजनीति के लिए एक दुर्भाग्यपूर्ण विषय है और जनता इसे खुश नहीं है, कार्यकर्ता भी इसे खुश नहीं है, तो स्वाभाविक रूप से लोग इधर इधर आएंगे ही।
हाँ, अगर नीति की बात, नीति की बात भाजपा करती है तो ये हास्यास्पद है।
नहीं नहीं, भाज भाजपा ही, भाजपा के पास ही नीतियां हैं RAMAN JHA जी।
आपने कश्मीर में देखा होगा, पीडीपी जैसी पार्टी जो भारत विरोधी नारे लगा रहे थे, जिनके मुख्यमंत्री ने कहा था कि अगर भारत कश्मीर में तिरंगा उठाने वाला कोई नहीं होगा, ऐसे व्यक्ति के साथ चार साल तक पीडीपी के साथ कश्मीर में भाजपा की सरकार थी। अब आपस में नहीं पटी, टूट गया, बिखरा हुआ, वो अलग चीज, सरकार टूट गई अलग चीज है।
नहीं, वो कश्मीर के विकास
जी विजय जी,
तो नहीं,
के लिए, सुनिए,
रमन जी, विजय जी, रमन जी,
कश्मीर के विकास के लिए वही है।
कश्मीर के विकास के लिए
रमन जी, रमन जी, आप दोनों को
अच्छा, आपको जहां
हमारी
रोकना
विकास दिखता है,
व्यवस्था थी,
चाहता हूं। जी
जहां विकास दिखता है वहां विकास तो देश में कहीं नहीं दिख रहा है। आपने कहा
कश्मीर में शांति के लिए, विकास के
ठीक है
मोदी जी जैसा नेता नहीं है, एक ऐसा नेता जिसके, जिसके
लिए, स्थिरता के लिए हम गए थे।
जी, रमन जी, रमन जी, रमन जी,
नेतृत्व में देश बर्बादी के गर्त में जा रहा है।
अब अस्थिर सरकार चाहते हैं।
Raman ji, विजय जी थोड़ा सा रोकना चाहता हूँ। VIKAS TRIPATHI हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप आ, आ, प्रोफेसर VIKAS TRIPATHI आपसे जानना चाहते हैं कि जैसा कि भाजपा के प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष VIJAY GUPTA जी ने कहा कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि कांग्रेस पार्टी बिखर रही है, टूट रही है, एक मजबूत विपक्ष की कमी इनको भी खल रही है। सत्ता में रहते हुए भी अगर पार्टी अगर ये जताती है कि पार्टी को मजबूत विपक्ष की कमी खलती है तो ये वाकई सोचने वाली बात है। आगे चलकर क्या, जैसा कि आपने कहा कि नेतृत्व की कमी कांग्रेस पार्टी को इस स्थिति तक ले आई है, कांग्रेस पार्टी अगर नेतृत्व पर मंथन करे तो क्या आगे चलकर कांग्रेस पार्टी का उद्धार हो सकता है?
देखिए, नेतृत्व का जो संकट जब भी गहराता है तो उसका प्रभाव निर्णय लेने की क्षमता पर पड़ता है। कहीं ना कहीं से अगर आप मध्य प्रदेश का ही संकट देखें तो जब से ये सरकार बनी है तब से माधवराव सॉरी ज्योतिरादित्य सिंधिया और कमलनाथ के मध्य टसल चल रहा था। राजस्थान में भी सचिन पायलट और गहलोत के मध्य थोड़ा बहुत टसल देखने को मिला। और वहीं दूसरी तरफ मतलब अगर आप देखें तो महाराष्ट्र में शरद पवार की एक बड़ी भूमिका रही, उन्होंने अलायंस को इंटैक्ट रखा और महाराष्ट्र में लगभग अलायंस भले फ्रेजाइल है लेकिन अभी एक स्थिर अलायंस दिखता है। तो कहीं ना कहीं से जो नीतिगत निर्णय होते हैं और जो पार्टी के अंदर जो फैक्शन फैक्शनलिज्म होता है, जो गुट जो गुटों का संघर्ष होता है, उसमें पार्टी में सामंजस्य स्थापित करने में नेतृत्व की सबसे बड़ी भूमिका रहती है। और BJP के लिए हमेशा यह एक एडवांटेजियस पोजीशन रहेगा कि उसके तरफ अगर एमएलएज आएँ, क्योंकि जहां-जहां एमएलएज BJP की ओर मुड़ रहे हैं वहां-वहां BJP एक सरकार दे रही है और सरकार स्थिरता ला रही है। जब सरकार स्थिरता ला रही है तो राज्यों के स्तर पर कांग्रेस और कमजोर हो रही है और जिसका प्रभाव सीधे-सीधे आप केंद्र में भी देख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं से सारी चीजें नेतृत्व से जुड़ी हुई हैं और ये संकट काफी गहरा है। ये इतना मतलब चार MLA या पाँच MLA के डिफेक्शन का प्रश्न नहीं है या एक राज्यसभा सीट या दो राज्यसभा के सीट का प्रश्न नहीं है। आज अगर आप पूरे पूर्वोत्तर के राज्यों में देखें तो BJP समर्थित जो भी सरकार है उसमें कांग्रेस द्वारा डिफेक्टेड MLA या रीजनल पार्टीज द्वारा डिफेक्टेड एमएलएज की बहुत बड़ी भूमिका रही है। तो ये कहीं ना कहीं एक रणनीति की तरह BJP यूज कर रही है और अपने लीडरशिप की तरह का इसमें पूरा पूरा मतलब बड़ी भूमिका है और वो लोग बड़े-बड़े मुद्दों पे एक, एक तटस्थ भूमिका ले रहे हैं, मतलब एक strong position they are able to take.
जी।
So if Congress is able to you know resolve this leadership crisis and they are able to for instance take some bold policy decisions on certain national issues, no doubt politics can change. Politics is all about change. Politics is never static. मतलब no no party can set to be remain in power forever, but then you have to resolve your leadership crisis.
ji, राजनीति राजनीति परिवर्तनशील है। जैसा कि आपने नेतृत्व पर एक विश्लेषण किया, लेकिन आपसे जानना चाहेंगे विकास जी, नेतृत्व के साथ नीतियों की भी जरूरत है।
Hmm.
जो राष्ट्रीय नीतियां एनडीए सरकार ने लागू की है और पूरे दमखम के साथ लागू की है, चाहे तीन तलाक का मुद्दा हो, धारा 370 को खत्म करने का मामला हो या सीएए कानून लाना हो, इस पर कल ही संसद में चर्चा हो रही थी।
Hmm. Hmm.
उस वक्त कपिल सिब्बल ने ये माना कि ये कानून जो है वो किसी की नागरिकता नहीं छीनता है। तो कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता भी मानने लगे हैं, जो नीतियां सरकार ला रही है दमखम के साथ, उसे कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता भी मानते हैं।
Hmm. Hmm.
कांग्रेस पार्टी अगर किसी नीति को लेकर आगे बढ़ती है तो उसे दृढ़ता के साथ लेकर आगे बढ़ना है, पुरानी नीतियों को बदलना होगा। क्या आपको भी ऐसा लगता है?
देखिए, निर्णयों पर तो एक पुनर्वलोकन की आवश्यकता है और मतलब they have to rethink their position on like जब 370 के ऊपर डिबेट हुआ तो ऐसा नहीं कि केवल BJP के सांसद या एनडीए के घटक दल केवल 370 पर BJP का समर्थन किए। संसद के कई ऐसे दल जो कि एनडीए के बाहर थे उन्होंने भी 370 पर BJP का समर्थन किया। या इस तरह से कई ऐसे राष्ट्रीय स्तर पर मुद्दे रहे हैं और जिसपे कि BJP जो एनडीए सरकार है उसको गैर एनडीए दलों द्वारा समर्थन मिला है। हालांकि एनडीए का को लेकर के एनडीए में भी एक एक विभाजन की थोड़ी बहुत स्थिति दिखती है, जैसा कि जदयू जो बिहार में BJP का घटक दल है, नीतीश कुमार ने स्पष्ट किया है कि वो एनआरसी और का के ऊपर उन्होंने अपने एक रिजर्वेशंस एक्सप्रेस किए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से BJP एक मत के साथ का और एनआरसी पे चली है। वहीं कांग्रेस में इन इन सारे मुद्दों पे डिवाइडेड हाउस था, क्योंकि सिंधिया ने जब 370 का भी डिबेट हो रहा था तो उन्होंने कहा था कि
जी। जी। कांग्रेस में कांग्रेस में इसे लेकर कांग्रेस पार्टी के भीतर ही मतभेद रहा है। इन नीतियों को, बड़ी नीतियां जो एनडीए सरकार लेकर आई है उस पर मतभेद रहा है।
हाँ।
रमन जी से जानना चाहेंगे। रमन जी, नीतियों की अगर बात करें तो नेतृत्व की बात आमतौर पर होती है, सब नेतृत्व पर सवाल उठाते हैं, लेकिन पहले से ही आपकी नीतियां रही है धर्म निरपेक्षता, ये सबको साथ लेकर चलना। क्या आपको लगता है कि जो छद्म धर्म निरपेक्षता का आरोप आपके ऊपर लगता है, आपको लगता है कि आपको पुनर्विचार करने की जरूरत है?
नहीं देखिए, पहली बात है धर्म,
जो नीतियां लेकर आप चल रहे हैं, जो आदर्श आपकी पार्टी लेकर चल रही है, वो काम नहीं कर रहा है?
देखिए हमारी हमारी पार्टी जो है गांधी जी की आइडियोलॉजी को लेकर चलती है। धर्मनिरपेक्षता छद्म नहीं हो सकता। भले ही आप उसे छद्म कर दीजिए। जिस तरह से आप जो कम्युनल पार्टियाँ हैं उनकी हार्डकोर जो रिलीजियस कम्युनल है, उनका कम्युनल फीलिंग्स है या कम्युनल आइडियोलॉजी है। आपने अभी कहा कि का का किसी की नागरिकता को नहीं लेता, सही है, का किसी की नागरिकता को नहीं छीन रहा है, क्योंकि सिटीजनशिप बिल पहले से ही है, अमेंडमेंट बिल नागरिकता नहीं छीन रहा है, लेकिन एनआरसी नागरिकता को छीन रहा है। एनआरसी आज आपका एनआर क्या क्यों ला रहे हैं? ASSAM एनआरसी आया, जहाँ देखा गया कि बहुत मात्रा में हिंदू बंगालियों का नाम वहाँ से हटा है, तो केंद्र सरकार जल्दीबाजी में का लेके आई। तो एनआरसी के जरिए आप नागरिकता छीनना चाह रहे हैं और का के जरिए हिंदू जो भारतीय हिंदू हैं उन्हें विदेशी बनाकर, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी और अफगानी बनाकर फिर भारतीय बनाना चाहते हैं। तो ये अपने ही देश के जनता के साथ अन्याय है।
लेकिन पिछले पिछले दिनों जो कुछ हुआ है रमन जी, आपने विरोध किया है, लोगों ने भी विरोध किया है, लेकिन वो संसद में भी काम नहीं आया और संसद के बाहर भी काम नहीं आया।
नहीं, ये लोगों ने लोगों ने इसका विरोध किया है, जहाँ हम जनता के साथ हैं। नहीं, संसद के भीतर या संसद के बाहर देखिए बहुत कुछ ऐसा है कि हम जनता के साथ हैं। आज हमारा संविधान का पहला ही पन्ना करता है कि हम धर्म, जाति, भाषा, रंग के आधार पे किसी को किसी को सबको समानता से देखना चाहिए और इसके आधार पर किसी को विशेष दर्जा नहीं मिलना चाहिए, विशेष अधिकार नहीं मिलना चाहिए धर्म, जाति, भाषा के आधार पर। और यह एक्ट पहले से ही है, इसमें आपने 12 साल से कमा के 6 साल कर दिया है या 5 साल कर दिया है, लेकिन एनआरसी ला के क्या हुआ?
जी
आपने दिनेश प्रजापति का केस देखा, मैथिली देवी का केस है, जितेंद्र पासवान का केस है, जो मूलतः से भारतीय हैं। दिनेश प्रजापति को आपने क्या किया, जेल में बंद कर दिया, बाद में उसे बांग्लादेशी बना के आप भारतीय बना रहे हैं, जबकि वो उत्तर प्रदेश बलिया का रहने वाला है।
जी बिल्कुल, ये जायज़ सवाल है।
तो एनआरसी से आप नागरिकता छीन रहे हैं और कहाँ से ला रहे हैं?
एनआरसी हो चाहे जो भी नीतियां हो, उसमें आम भारतीय जो भारतीय नागरिक हैं, मूल भारतीय, उन उनके ऊपर जब समस्या आती है तो ये सवाल बनता है। विजय जी, पार्टी छोड़कर जाने और आने वालों की बातचीत हो रही है, उस पर आपकी राय जानना चाहेंगे। आपने सभी पार्टी के जो विपक्षी पार्टियों के बड़े नेताओं को आपने ले तो लिया, लेकिन आपके जो ज़मीनी कार्यकर्ता हैं वो नाराज़ दिखते हैं। इतने दिनों से वो पार्टी का सिंचन कर पार्टी को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन जब दूसरे पार्टी के नेता आते हैं तो उनको आप एक बड़ी जिम्मेदारी देते हैं, बड़ा पोजीशन दिया जाता है, तो उससे वो खफा हो जाते हैं। तो इस तरह क्या आप दूसरे पार्टी के नेताओं को भरते भरते आपकी पार्टी भी तो उन्हीं नेताओं की एक टोली बन जाएगी?
नहीं, ऐसा नहीं है। आप जो कह रहे हैं कि कार्यकर्ता नाराज़ है, हम तो देखिए भारतीय जनता पार्टी में हैं और मैं तीस साल से भारतीय जनता पार्टी की सेवा कर रहा हूँ।
नहीं, गुप्ता जी का धैर्य को मानना पड़ेगा।
मैं भी मैं मैं तो नाराज़ नहीं हूँ, मेरे जैसे बहुत से लोग नाराज़ नहीं हैं।
मैं मैं इसके मैं गुप्ता जी के धैर्य का सम्मान करता हूँ।
नहीं, धैर्य का सम्मान नहीं करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का देखिए एक मनोबल और भारतीय जनता पार्टी कर्तव्यनिष्ठ हमारे कार्यकर्ता जो देखिए कैडर बेस्ड है, उनको क्या है, ट्रेनिंग पहले से भी दी जाती है कि हम क्या है, हमारा दायित्व और हमारे अधिकार और हमारे कर्तव्य के बीच में एक रेखा रहती है।
नहीं, इतने कुछ होने के बाद भी गुप्ता जी भाजपा
हम
जी
में ही है।
नहीं, हम अधिकार की बात करते हैं, स्वाभाविक रूप से अधिकार की बात करनी चाहिए, लेकिन कर्तव्यनिष्ठ अगर व्यक्ति होता है तो आज नहीं तो कल उसको कुछ मिलता भी है।
जी
और हमारे भारतीय जनता पार्टी के मैं बताऊं कि कार्यकर्ता कभी भी न निराश होता है और न कभी वो फ्रस्ट्रेटेड होता है।
समय समय पे कहीं एक दो आवाज़ आती है, ऐसी नहीं है, अपवाद हर चीज़ का अपवाद होता है, लेकिन अपवाद को आप मान करके भारतीय जनता पार्टी की नीतियां हैं या भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के अंदर में ऐसी भावना है, मैं बहुत कम देखता हूं, ऐसा नहीं है। हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जो है कर्तव्यनिष्ठ हैं और बड़े आराम से सरकार और सर, सरकार और जनता की सेवा में अपने आप को व्यस्त पा रहे हैं।
दुखी हैं फिर भी जुड़े हुए हैं।
जी
अब रहा लोगों के लेके आने की बात, तो हम बार बार कह रहे हैं कि लोग आएंगे, हमारा एक जो है बढ़ेगा, जिसकी जैसे ही जिसकी जिसकी कैपेसिटी है, जिसका जितना कैलिबर है, जिसका जैसा परफॉर्मेंस है, उसके अनुसार उसको मिलेगा। कहीं कहीं अपवाद होगा कि भाई परफॉर्मेंस रहते हुए भी, कैलिबर होते हुए भी, निष्ठा होते हुए भी कहीं कुछ नहीं मिल रहा है, उसका भाग्य हो सकता है कि नहीं मिलता हो, तो हमारे
अब देखिए
जी ठीक है, ये
कार्यकर्ता जो है संतुष्ट
भुवनेश्वर कलिता जी आए, उनको
पार्टी का अंदरूनी
है।
मिल गया, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी आए, उनको ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को टिकट मिल गया, भुवनेश्वर कलिता जी को मिल गया।
मामला है, सवाल बनता था, हमने सवाल पूछा। इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के बल्ले बल्ले हैं, दूसरे पार्टी के नेता भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहे हैं और इस वक्त जो सवाल है सभी सवाल कांग्रेस पार्टी से पूछा जा रहा है, कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व से पूछा जा रहा है। राजनीतिक विश्लेषण में आज के लिए इतना ही। हमारे साथ जुड़ने के लिए तमाम अतिथियों सहित सभी दर्शकों का धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्कार।